Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे क्लास सिक्स के मैथ का प्रश्नावली 2.3। तो 2.3 का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में जोड़ का क्रम विनिमय नियम किसमें है। पहला दिया गया है पाँच गुना आठ बराबर आठ गुना पाँच, तो इसे हम लिखेंगे ए गुना बी बराबर बी गुना ए। इसे हम कहते हैं गुना का क्रम विनिमय नियम, जिसे कि हम प्रश्नावली 2.2 में डिटेल से पढ़ चुके हैं। तो आज हम बस इसे सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन में पूछ रहा है जोड़ का क्रम विनिमय नियम, लेकिन ये क्या है, ये गुना का क्रम विनिमय नियम है, तो ये नहीं होगा। नेक्स्ट है दो गुना तीन, ये दोनों ब्रैकेट में है, गुना पाँच बराबर दो गुना तीन गुना पाँच। तो इसमें क्या क्या, ये दोनों ब्रैकेट में दिया और इसमें ये दोनों, ये दोनों। तो इसमें हम कैसे लिखेंगे, इसमें हम इस टाइप से लिखेंगे ए गुना बी गुना सी बराबर ए गुना बी गुना सी। जैसे हम क्या मान लेते हैं इसको ए, ये बी है, ये सी है, फिर यहाँ ए बी एक साथ ब्रैकेट में और सी अलग है, और यहाँ क्या है बी और सी ब्रैकेट में है और ए अलग है। तो इसे हम कहेंगे गुना का साहचर्य नियम। तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ पहले गुना का साहचर्य नियम। तो ये भी हमारा नहीं होगा क्योंकि हमें पूछ रहा है योग का क्रम विनिमय नियम। थ्री नंबर में दिया गया है दो जोड़ आठ जोड़ दस, यानी ये दोनों ब्रैकेट में है, फिर बराबर दो जोड़ आठ जोड़ दस, तो इसमें ये दोनों ब्रैकेट में है, तो ये दोनों क्या सेम है। तो इसे भी हम उसी टाइप से लिख देते हैं, जैसे ये ए है ये बी है, तो A plus B plus C बराबर A plus B plus C. तो इसमें इस टाइप से दिया है, चाहे तो ये इस टाइप से भी रह सकता है, जैसे पहले ये दोनों ब्रैकेट में दे देगा और इस टाइप से भी रह सकता है। तो इसको हम कहेंगे योग का साहचर्य नियम। जैसे ये क्या था, ये था गुना का साहचर्य नियम और ये कहलाएगा योग का साहचर्य नियम। तो हमें यहाँ पे लिख लेना है इसे योग का साहचर्य नियम। तो अब हमारा नेक्स्ट है फोर नंबर में पंद्रह जोड़ आठ बराबर आठ जोड़ पंद्रह। तो इसे हम लिख सकते हैं ए प्लस बी बराबर बी प्लस ए। जैसे ये ए है और ये बी है, फिर ये ए है ये बी है। तो देखिए बस इसका अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर जो है सेम निकलेगा। तो ये हमारा कहलाएगा जोड़ का क्रम विनिमय नियम। जोड़ का क्रम विनिमय नियम। तो ये हमारा सही होगा क्योंकि हमारा क्वेश्चन जो था उसमें क्या पूछ रहा था, जोड़ का क्रम विनिमय नियम किसमें है, तो यानी फोर नंबर का हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इसमें हम ऐसे टिक लगा देना, ये हमारा सही हो गया।
सॉरी, यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो गया है, यहाँ पे होगा बी, क्योंकि ये जो है आठ जो है बी के बराबर है और ये ए के बराबर है, तो ए प्लस बी बराबर बी प्लस ए। जैसा कि हम यहाँ लिखे हैं ए प्लस बी बराबर बी प्लस ए, तो ये क्या कहलाता है, जोड़ का क्रम विनिमय नियम। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा, क्योंकि मैं प्रश्नावली 2.2 में इसे डिटेल से बताई हूँ। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो जाकर देख लीजिएगा। तो अब हम क्वेश्चन नंबर 2 को सॉल्व करेंगे। सेकेंड नंबर का क्वेश्चन है, निम्नलिखित के उपयुक्त नियम लिखें। इसमें क्या करना है, पहले दिया है आठ जोड़ बत्तीस बराबर बत्तीस जोड़ आठ, तो ये हमारा क्या हो गया ए, ये बी और ये क्या है फिर बी ए, तो A plus B, A plus B, B plus A, जो कि हम यहाँ पे पढ़ चुके हैं, यहाँ है ए प्लस बी बराबर बी प्लस ए। तो ये क्या था, ये था जोड़ का क्रम विनिमय नियम। तो आपको यहाँ पे लिख देना है जोड़ का क्रम विनिमय नियम। तो जो जो हम पढ़े हैं वही को हमें लिख देना है। टू नंबर में है दो प्लस बारह प्लस पंद्रह बराबर दो प्लस बारह प्लस पंद्रह, जैसे कि इन इसमें ये दोनों ब्रैकेट में है और इसमें ये दोनों ब्रैकेट में है। जैसे ये है ए, ये बी, ये सी, तो इसमें क्या गया है ए बी को ब्रैकेट में दे दिया गया है और इसमें ए को अलग कर दिया गया है, बी प्लस सी इसको ब्रैकेट में दे दिया गया है। तो इसे हम कहेंगे योग का साहचर्य नियम। योग मतलब ये जोड़ है, चाहे तो आप जोड़ का साहचर्य नियम भी बोल सकते हैं, और इसे अगर हम सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर सेम निकलेगा, बस ब्रैकेट में अलग अलग टाइप से दिया गया है। तो इसे कहा जाता है योग का साहचर्य नियम। तो हमें यहाँ पे लिख देना है ये योग का साहचर्य नियम। तो मैं यहाँ पे लिख दी हूँ योग का साहचर्य नियम, जैसे कि आपको इसे लिख लेना है। थर्ड नंबर में है आठ गुना ब्रैकेट में है पाँच जोड़ चार बराबर आठ गुना पाँच जोड़ आठ गुना चार, यानी ये आठ को जो है पाँच से भी गुना किया गया है, यहाँ पे आठ गुना पाँच, फिर जोड़, फिर ये आठ को चार से भी गुना किया गया है। तो इसे हम कहते हैं वितरण नियम, यानी इसको वितरित करके लिखा गया है, फैला कर लिखा गया है। तो इसे हम इस टाइप से लिख सकते हैं। यहाँ पे मैं लिखती हूँ जैसे ए गुना बी प्लस सी, तो इसका हो जाएगा ए को हमें बी से गुना करना है, तो ए गुना बी प्लस ए गुना सी। तो ये इसका फॉर्मूला है। पहले ए को हम बी से गुना किए, फिर जोड़ का निशान दे दिए, फिर ये ए को क्या किए, सी से गुना किए हैं। ये कहलाएगा वितरण नियम। लेकिन इसमें देखिए, इसमें जोड़ का भी निशान है, गुना का भी निशान है, तो हमें लिखना है योग पर गुणन का वितरण नियम, तो इसे हमें लिख लेना है। तो यहाँ पर मैं लिख दी हूँ योग पर गुणन का वितरण नियम, या आप इसे सिर्फ ऐसे भी लिख सकते हैं, वितरण नियम भी लिख सकते हैं, जिसे कि आप बंटन नियम भी कह सकते हैं, या आप इसे बंटन नियम भी लिख सकते हैं। फोर नंबर में है पाँच गुना पचास बराबर पचास गुना पाँच, तो यहाँ ये क्या है, ये हम मान लेते हैं ए गुना बी बराबर बी गुना ए, तो ये हमारा कहलाएगा गुना का क्रम विनिमय नियम। अगर यहाँ पे जोड़ का निशान आता तो हम क्या लिखते हैं, जोड़ का क्रम विनिमय नियम, पर यहाँ पे गुना का निशान है तो हमें लिख देना है गुना का क्रम विनिमय नियम। तो हमें यहाँ पे लिख देना है गुना का क्रम विनिमय नियम। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है थ्री नंबर का, निम्नलिखित में से किसमें शून्य निरूपित नहीं होगा? यानी कि क्वेश्चन दिया गया है एक प्लस जीरो, एक में हम जीरो को अगर जोड़ेंगे, एक में अगर जीरो मतलब कुछ नहीं जोड़े तो क्या होगा, एक होगा। तो इसमें जो है शून्य निरूपित नहीं होगा, हमें लिख देना नहीं होगा इसमें, क्योंकि इसमें जो है जीरो तो इसका आंसर नहीं आया, इसका आंसर क्या है, एक आया, इसलिए इसमें शून्य निरूपित नहीं होगा। टू नंबर में है जीरो गुना जीरो, तो अगर जीरो को हम जीरो से गुना करेंगे तो जीरो आएगा, तो इसमें जो होगा शून्य निरूपित होगा। यहाँ मैं हाँ लिख देती हूँ क्योंकि इसमें होगा। थर्ड नंबर में है जीरो बटे दो, तो अगर हम जीरो को दो से भाग देंगे तो जीरो आएगा, इसका भी आंसर इसमें भी शून्य निरूपित होगा, क्योंकि देखिए इसमें भी जीरो आया, इसका भी आंसर, इसका भी आंसर जीरो आया। यहाँ जीरो को जीरो से गुना करेंगे तो जीरो आएगा। और यहाँ है फोर नंबर में है दस माइनस दस बटे दो, दस में दस घटाएंगे तो जीरो आएगा, जीरो बटे दो, जीरो को अगर दो से भाग देंगे तो जीरो आ जाएगा, तो इसमें भी क्या आएगा, शून्य निरूपित होगा। तो आपका ऑप्शन नंबर एक सही होगा, जो कि इसमें शून्य निरूपित नहीं होगा, बाकी सब में जो है शून्य निरूपित होगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, यदि दो पूर्ण संख्याओं का गुणनफल शून्य है तो क्या हम कह सकते हैं कि इनमें से एक या दोनों ही शून्य होने चाहिए? उदाहरण देकर अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए। जैसे कि पूर्ण संख्याएं मान लीजिए, तो उनको हम अगर जीरो से गुना करेंगे तो क्या दोनों ही जीरो होना चाहिए? तो यही हमको उदाहरण देना है, बताना है। जैसे कि पूर्ण संख्या ले लेते हैं, पूर्ण संख्या क्या होता है, जो संख्या जीरो से शुरू हो, तो जीरो वन टू थ्री ये क्या चलता रहा, कभी खत्म नहीं होगा, यानी कि अनंत है ये, तो ये अनंत का निशान है, इन्हें हम अनंत कहते हैं। तो पूर्ण संख्या जो जीरो से शुरू होता है, तो क्या पूछ रहा है कि कोई भी पूर्ण संख्या का क्या होता है, गुणनफल शून्य होना चाहिए, तो क्या उनमें दोनों ही जीरो होना चाहिए, यही पूछ रहा है। तो हमें क्या करना है, अगर हम जीरो को एक से गुना करेंगे तो क्या आएगा, जीरो आएगा। जीरो को दो से गुना करेंगे, तीन से कर लिए तो जीरो भी आएगा, और अगर हम जीरो को दो से गुना करेंगे तो जीरो ही आएगा, और अगर हम जीरो को जीरो से गुना करेंगे तो जीरो ही आएगा। यानी कि पूर्ण संख्या जो है तो उनमें दोनों जीरो होना जरूरी नहीं है। देखिए यहाँ दोनों जीरो लिए फिर भी जीरो आया, और इसमें एक जीरो है और ये दूसरा दो है, फिर भी उसका आंसर तो जीरो ही आया। तो इसमें क्या कर रहा है कि दोनों जीरो होना जरूरी नहीं है, तो हमें इसमें यही लिखना है। पूर्ण संख्या को अगर किसी भी संख्या से गुना करेंगे तो उनका आंसर जीरो आएगा। जैसे अगर हम जीरो को वन से गुना किए जीरो आया, जीरो को तीन से गुना किए जीरो आया, तो इस टाइप से इसका आंसर हो जाएगा। ये उसका उदाहरण हो गया। तो इसमें हमें लिख देना है, हाँ गुणनफल में केवल एक शून्य या दोनों ही शून्य हो सकता है, चाहे तो हम दोनों जीरो ले लें या फिर एक जीरो भी लेंगे तो उसका आंसर जीरो ही आएगा। तो अब हम क्वेश्चन नंबर फाइव को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव में कह रहा है यदि दो पूर्ण संख्याओं का गुणनफल एक है तो क्या हम कह सकते हैं कि इनमें से एक या दोनों ही एक के बराबर होनी चाहिए? उदाहरण देकर अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए। तो इनमें जो कह रहा है हमको उदाहरण पहले देना है। अगर हम किसी भी संख्या को एक से गुना करें तो क्या उसका गुणनफल एक आएगा? ऐसा नहीं होता है। तो चलिए इसे हम करके देखते हैं।
जैसे कि हम पहले उदाहरण लिख दिए क्योंकि उदाहरण मांग रहा है। जैसे अगर हम छः को एक से गुना करेंगे तो क्या आएगा, छः आएगा, उसका आंसर तो एक नहीं आया। जैसे कि हम पाँच को एक से गुना करेंगे तो पाँच आएगा, उसका आंसर एक नहीं आएगा। अगर हम एक को एक से गुना करेंगे तब क्या आएगा, एक आएगा। तो इसमें हमारा क्या कर रहा है, एक ही होना चाहिए दोनों संख्या। तो इसमें हमें लिख देना है यदि दोनों संख्या एक हो तो गुणनफल एक प्राप्त होगा, यानी दोनों एक होना चाहिए। देखिए इसमें दोनों एक है, अगर इसमें एक एक है एक अलग है तो क्या हुआ, गुणनफल छः आ गया, यानी अलग आएगा, एक तो नहीं आ गया। तो हमें इसका उदाहरण भी दे देना है और इस टाइप से लिख देना है, यदि दोनों संख्या एक हो तो गुणनफल एक प्राप्त होगा, दोनों संख्या एक होना जरूरी है। तो चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर सिक्स को सॉल्व करेंगे। तो सिक्स नंबर का क्वेश्चन है वितरण विधि से ज्ञात कीजिए, यानी इनका जो हमको आंसर निकालना है वो वितरण विधि से निकालना है। तो वितरण विधि का एक फॉर्मूला जो हम पढ़ चुके हैं क्या होता है, ए गुना बी गुना सी ये होता है। फिर बराबर ये ए को हम बी से गुना करेंगे तो हम लिखेंगे ए गुना बी जोड़ ए गुना सी, फिर हम ए को सी से गुना करेंगे। तो उसी टाइप से हमको इसको हल करना है। तो सबसे पहले हम इसे लिखेंगे छः सौ अड़तीस गुना एक सौ को क्या हम इस प्रकार लिख सकते हैं, एक सौ जोड़ एक, क्योंकि अगर हम एक सौ में एक जोड़ेंगे तो एक सौ एक होगा, जो कि कोई मान में अंतर नहीं होगा। तो देखिए इस टाइप में हो गया है। अब हम क्या करेंगे, छः सौ अड़तीस को एक सौ से गुना करेंगे, फिर छः सौ अड़तीस को जो है एक से गुना करेंगे, इस टाइप में बनाएंगे जैसे हम किए हैं यहाँ पे ए को बी से फिर ए को सी से। I hope आपको समझ में आता होगा। तो हमें क्या करना है, छः सौ अड़तीस गुना एक सौ, फिर जोड़ का निशान दे देंगे, फिर छः सौ अड़तीस को गुना करेंगे एक से, तो छः सौ अड़तीस गुना एक, तो छः सौ अड़तीस को अगर हम एक सौ से गुना करेंगे तो हम क्या करेंगे, पहले छः सौ अड़तीस को एक से गुना कर देते हैं तो छः सौ अड़तीस हो जाएगा और दो जीरो यहाँ पे है जो दो जीरो लगा देंगे, फिर प्लस छः सौ अड़तीस को एक से गुना करेंगे तो क्या आएगा, छः सौ अड़तीस ही आएगा। तो अब हम क्या करेंगे, इन दोनों को जोड़ देते हैं। तो हम इन दोनों को अगर जोड़ देंगे तो आ जाएगा चौंतीस हज-, चौंसठ हज़ार चार सौ अड़तीस, जिसे कि आप जोड़ के देख लीजिएगा। तो I hope कि आपको वितरण नियम समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब क्वेश्चन नंबर टू इसका देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में देखिए चार हज़ार तीन सौ पचहत्तर गुना एक हज़ार एक, तो इसे मैं सॉल्व कर ली हूँ, बस मैं आपको समझा देती हूँ। तो जैसे कि चार हज़ार तीन सौ पचहत्तर गुना, तो एक हज़ार एक को क्या हम इस टाइप से लिख सकते हैं, एक हज़ार जोड़ एक, क्योंकि इनको लिखेंगे तो हमारा आंसर उतना ही आएगा। तो हम क्या करेंगे वितरण नियम में पहले चार हज़ार तीन सौ पचहत्तर को एक हज़ार से गुना करेंगे, फिर जोड़, फिर चार हज़ार तीन सौ पचहत्तर को एक से गुना करेंगे, जो कि हम यहाँ पे कर लिए हैं। तो हम क्या करें, ये दोनों को गुना किए तो हमारा इतना आ गया four three seven five triple zero जोड़। अब फोर थ्री सेवन फाइव को एक से गुना करेंगे तो फोर थ्री सेवन फाइव ही आएगा, उतना ही आंसर आएगा, इनके मान में कोई अंतर नहीं होगा। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों को जोड़ लेंगे, तो इन दोनों को जोड़ लेंगे तो हमारा आंसर इतना आ गया। तो आप इसे करके अच्छे से समझ लीजिएगा। अब हमारा थर्ड नंबर का क्वेश्चन है सात सौ चौंतीस गुना पच्चीस, तो इनको भी हम इस टाइप से लिखेंगे।
सात सौ चौंतीस गुना बीस जोड़ पाँच, क्योंकि पच्चीस को हम क्या लिख सकते हैं, बीस जोड़ पाँच लिख सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, सात सौ चौंतीस को बीस से गुना करेंगे, फिर सात सौ चौंतीस को पाँच से गुना करेंगे। तो सात सौ चौंतीस को बीस से गुना किए, फिर जोड़, फिर सात सौ चौंतीस गुना पाँच, तो किए तो हमारा सात सौ चौंतीस को हम बीस से गुना करेंगे तो आ जाएगा one four six eight zero जोड़, फिर सात सौ चौंतीस को पाँच से गुना करेंगे तो आ जाएगा थ्री सिक्स सेवन जीरो। अब हम इन दोनों को जोड़ दिए तो ये दोनों को अगर हम जोड़ें तो आ गया one eight three five zero, इसका आंसर हो गया। फोर नंबर में है तीन हज़ार एक सौ पचहत्तर गुना एक सौ पच्चीस, तो हम तीन हज़ार एक सौ पचहत्तर वैसा ही लिख दिए हैं। एक सौ पच्चीस को हमें लिखना है एक सौ जोड़ बीस जोड़ पाँच, क्योंकि इन दोनों को तीनों को जोड़ेंगे तो हमारा आंसर इतना ही आएगा। तो अब हम क्या करेंगे, तीन हज़ार एक सौ पचहत्तर को एक सौ से गुना करेंगे, फिर तीन हज़ार एक सौ पचहत्तर को फिर बीस से गुना करेंगे, फिर तीन हज़ार को पाँच से गुना करेंगे। तो यहाँ पे हम कर लिए तीन एक सात पाँच गुना एक सौ, फिर जोड़, फिर तीन एक सात पाँच को बीस से किए हैं, फिर जोड़, फिर तीन एक सात पाँच को पाँच से किए, यानी कि हमें इनमें तीनों से करना। पहले हम क्या पढ़ते थे, सिर्फ दो रहता था तो हम दो से करते थे, इसमें तीनों से करना है। तीन एक सात पाँच को अगर एक सौ से करेंगे तो उतना ही आएगा, एक से करें हैं और दो जीरो यहाँ पे लगा दिए हैं, फिर जोड़, फिर तीन एक सात पाँच को अगर हम बीस से गुना करेंगे तो हमारा ये आंसर आ गया, फिर तीन एक सात पाँच को पाँच से गुना करेंगे तो ये आंसर आ गया। फिर हमें क्या करना है, इन तीनों को जोड़ देना, जो कि मैं यहाँ देखिए जोड़ ली हूँ यहाँ पे, तो जोड़ के हमारा आंसर आ गया three nine six eight seven five. तो हमें यहाँ पे लिख देना है three nine six eight seven five, जो कि हमारा आंसर हो गया। फोर नंबर में है छः सौ फाइव, सॉरी फाइव नंबर में है छः सौ आठ गुना पैंतीस, तो हमें इन्हें भी वैसा ही करना है, छः सौ आठ गुना तीस जोड़ पाँच, पैंतीस को क्या लिखेंगे हम, तीस जोड़ पाँच। तो हम क्या करेंगे, छः सौ आठ को तीस से गुना किए यहाँ पे, फिर जोड़ का निशान दिए, फिर छः सौ आठ को पाँच से गुना किए, तो छः सौ आठ को अगर हम तीस से गुना किए तो आ गया one eight two four zero, फिर जोड़ छः सौ आठ को पाँच से गुना किए तो आ गया ती, तीन जीरो चार जीरो। तो इन दोनों को क्या किया हम जोड़ दिए, तो इन दोनों को आप अगर जोड़िएगा तो आ जाएगा आंसर दो एक दो आठ जीरो, ये इसका आंसर होगा। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। तो अब हम क्वेश्चन नंबर सेवन को सॉल्व करेंगे। तो हमारा last question question number seven है, निम्नलिखित प्रतिरूपों को समझें और आगे बढ़ाएं। पहले एक गुना आठ जोड़ एक बराबर नौ, फिर एक दो, यहाँ पे देखिए एक है, यहाँ पे एक बढ़ गया है, आपको समझना है, गुना आठ, फिर यहाँ एक है, फिर यहाँ एक बढ़ गया है, फिर नौ आठ, फिर एक दो तीन, फिर यहाँ पे एक बढ़ गया है, एक दो तीन स्टेप से बढ़ रहा है, फिर यहाँ भी बढ़ रहा है एक दो तीन, फिर नौ आठ सात, यहाँ घटते जा रहा है, जैसे नौ के बाद पीछे आठ, फिर आठ से कम सात, फिर एक दो तीन चार गुना आठ जोड़ चार, फिर यहाँ तीन था, यहाँ चार बढ़ गया एक, नौ आठ सात छः, यहाँ सात था तो यहाँ छः हो गया, यानी घट गया। तो यहाँ पे हमें उसी टाइप से इसको भरना है, जैसे यहाँ एक दो तीन था, यहाँ एक दो तीन चार, एक बढ़ रहा तो यहाँ पे हम लिखेंगे एक दो तीन चार पाँच, तो हमें यहाँ पे लिख देना है एक दो तीन चार पाँच, ये गुना आठ, यहाँ पे चार था तो इसके नीचे हम क्या लिखेंगे पाँच, यहाँ पे पाँच लिख देना है। यहाँ पे नौ आठ सात छः, तो हमें यहाँ पे लिख देना है नौ आठ सात छः, छः से कम क्या है पाँच, तो हम यहाँ पे पाँच लिख देंगे। इसलिए पाँच लिखेंगे क्योंकि यहाँ पे घट रहा है, नौ है, आठ है, सात है, छः है, फिर पाँच आ जाएगा। फिर यहाँ पे हमारा क्या है एक दो तीन चार पाँच, तो हम क्या लिखेंगे, यहाँ बढ़ रहा है, देखिए यहाँ पे एक है, फिर दो है, फिर तीन है, फिर चार है, फिर पाँच है, तो यहाँ पे छः हो जाएगा। तो हमें लिख देना है यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः, तो यहाँ पे पाँच था तो यहाँ पे क्या लिखना है छः लिखना है, और यहाँ पे घट रहा तो यहाँ पे हमें चार लिख देना है इस साइड। तो नौ आठ सात छः पाँच वे वैसे उतार दिए और यहाँ पे चार लिख देंगे। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.